नमस्कार दोस्तों, मैं DR.VIJAY STUDY PORTAL में आप सबका स्वागत है। साथियों, आज का टॉपिक हमारा साइकोलॉजी पर है, मनोविज्ञान जिसे हिंदी वाले बच्चे कहते हैं। DSSSB का एग्जाम आने वाला है, CTET भी एग्जाम अनाउंस हो चुका है। तो DSSSB हो या CTET हो, HTET हो या REET हो, UPTET या BIHAR TET या फिर यूजीसी नेट या फिर अदर स्टेट्स के अलग-अलग प्रकार के जो टीचिंग एग्जाम्स होते हैं उनमें बहुत बार बड़ी संख्या में साइकोलॉजी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी के साथ साथ अगर आपको कोई इंटरव्यू फेस करना है या इंटरव्यू के लिए बच्चों को ट्रेंड करना है तो भी साइकोलॉजी के क्वेश्चन आपके लिए जरूरी हो जाते हैं। यानी ये एक ऐसी चीज है जिसके बिना न तो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को क्रैक कर सकते, ना ही किसी एग्जाम के इंटरव्यू को पास कर सकते, और उसी के साथ साथ टीचिंग लाइन में तो इसका बहुत ज़्यादा महत्व माना जाता है। आज साइकोलॉजी पे हम 40 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो बार-बार अलग-अलग प्रकार के एग्जाम का हिस्सा होते हैं। इसी के साथ दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, वीडियोज़ को लाइक ज़रूर किया करें। एक दोस्त के साथ अगर कोई वीडियो मिलती है तो दूसरे दोस्तों के साथ ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि न जाने हमारी एक शेयर वीडियो से किसी साथी का एक दो नंबर ठीक हो जाए और एक एक नंबर की वैल्यू एग्जाम में क्या होती है ये आप अच्छी तरह जानते हैं। आइए देखते हैं साइकोलॉजी के क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों, मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं, यानी फादर ऑफ साइकोलॉजी या फाउंडर ऑफ साइकोलॉजी किसे कहा जाता है? आंसर है दोस्तों विलियम जेम्स। विलियम जेम्स को मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी का फादर या फाउंडर माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 2, मनोविज्ञान को व्यवहार का निश्चित विज्ञान किसने माना है? किसने कहा है कि जो साइकोलॉजी है वो व्यवहार का एक निश्चित साइंस है? तो आंसर है वाटसन। वाटसन का ये कहना था कि मनोविज्ञान जो है वो प्रैक्टिकल यानी व्यवहार का एक निश्चित ज्ञान या विज्ञान या साइंस कह सकते हैं हम उसको। क्वेश्चन नंबर 3, मनोविज्ञान अध्ययन है, psychology is a study of व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन। वही क्वेश्चन उन्होंने थोड़ा सा ट्विस्ट करके दिया है, यानी साइकोलॉजी जो है वो एक स्टडी है, किसका? व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन, यानी आप अपने बिहेव का जो साइंटिफिक स्टडी है उसे ही हम लोग साइकोलॉजी स्टडी मानते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, साइकोलॉजी शब्द जिन दो शब्दों से मिलकर बना है वो क्या है? साइकोलॉजी दोस्तों साइको प्लस Logos से बना है, Psyche प्लस Logos से साइकोलॉजी बना है। साइकोलॉजी को हम लोग मनुष्य के मस्तिष्क का या मनोज्ञान विज्ञान के रूप में जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, शिक्षा को सर्वांगीण विकास का साधन माना जाता है। एजुकेशन को सर्वांगीण विकास यानी चहुमुखी हर प्रकार का विज्ञान या विकास का साधन हम लोग, क्योंकि ये कहा जाता है कि जो शिक्षा है वो इंसान का सर्वांगीण विकास है, चहुमुखी विकास है, उसके हर पहलू का विकास है, उसे नॉलेज भी देता है, उसे अवेयर भी करता है, उसे अलग-अलग फील्ड की जानकारियां भी देता है। उठना बैठना, चलना फिरना, मार्केट में रहना, समाज से बातें करना, व्यवहार करना, ये सारी चीजें सिखाता है। ये किसका मानना है? ये महात्मा गांधी का मानना है दोस्तों। देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी कहते थे कि जो एजुकेशन है वो मनुष्य का ऑल राउंड डेवलपमेंट है, सर्वांगीण विकास का साधन है। उसके बाद मनोविज्ञान को मस्तिष्क का विज्ञान मानने वाले विद्वान कौन थे? कौन सा विद्वान था दोस्तों जिन्होंने साइकोलॉजी को मस्तिष्क का विज्ञान यानी साइंस ऑफ माइंड कहा था? आंसर है पॉम्पोनॉजी। पॉम्पोनॉजी ने साइकोलॉजी को साइंस ऑफ माइंड या मस्तिष्क का विज्ञान कहा था। क्वेश्चन नंबर सेवन, मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान किसने माना? यानी कौन सा विद्वान था जिसने अपनी साइकोलॉजी को चेतना का साइंस माना है, विज्ञान माना है? आंसर है वुन्ट, वाइस और जेम्स। वुन्ट, वाइस और जेम्स तीनों ने ही मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी को चेतना का विज्ञान कहा है। क्वेश्चन नंबर अठारह, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान यानी प्रैक्टिकल जो साइकोलॉजी है उसके जनक कौन थे? प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक वुन्ट को माना जाता है। वुन्ट प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के फाउंडर या जनक कहे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, वर्तमान में मनोविज्ञान को माना जाता है यानी एट प्रेजेंट साइकोलॉजी को क्या कहा जाता है? व्यवहार का विज्ञान या साइंस ऑफ प्रैक्टिकलिटी या प्रैक्टिकल साइंस के रूप में हम इसको काउंट कर सकते हैं, क्योंकि जैसे इंसान का मनोविज्ञान होगा, उसका साइकोलॉजिकल स्टैंडर्ड होगा, उसी प्रकार का व्यवहार वो समाज के लोगों के साथ करेगा। इसी वजह से हम लोग मनुष्य क्या जो मनोविज्ञान है, उसकी जो साइकोलॉजी है, उसको हम लोग व्यवहार का विज्ञान कहते हैं, क्योंकि ये सीधा सा सवाल है और जवाब भी इसका यही रहेगा कि हर इंसान को पता है कि जैसा इंसान का मस्तिष्क काम करेगा, जैसा इंसान व्यवहार में या साइकोलॉजी के आधार पर होगा, उसी प्रकार का उसका दूसरों के साथ बिहेव रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस, मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक कौन थे? कौन इंसान मनोविश्लेषणवाद यानी साइकोलॉजी स्टैंडर्ड के फाउंडर थे, प्रवर्तक थे? प्रवर्तक के रूप में दोस्तों फ्रायड, फ्रायड को मनोविश्लेषणवाद का प्रवर्तक माना जाता था, उसका फॉलोवर या उसमें ब्लाइंडली ट्रस्ट करने वाला कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मानसिक परीक्षण की विधि विकसित करने वाले विद्वान कौन थे? कौन सा विद्वान था जिसने मेंटली या साइकोलॉजिकली एक्सपेरिमेंट का मेथड तैयार किया था, विकसित किया था? बिने, बिने ने मानसिक परीक्षण की विधि विकसित करने का कार्य किया था। क्वेश्चन नंबर बारह, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान नहीं है। ऐसा कौन सा इंसान था जिसने कहा कि जो मनोविज्ञान है, साइकोलॉजी है, उसका एजुकेशन के फील्ड में कोई योगदान नहीं है? तो दोस्तों ये विचार था शिक्षा के सैद्धांतिक पक्ष पर बल देने वाले। जो लोग एजुकेशन के थ्योरेटिकल यानी सैद्धांतिक पक्ष में पहलू पर ध्यान देते हैं, वो कहते हैं कि मनोविज्ञान का शिक्षा में कोई योगदान नहीं है। यानी कहने का मतलब है दो प्रकार की सोच समाज के अंदर शुरू से ही देखने को मिली है। एक वो लोग जो ये कहते हैं कि जो एजुकेशन है वो थ्योरेटिकली है, दूसरे वो हैं जो लोग कहते हैं कि नहीं, बिल्कुल नहीं है, एजुकेशन सिर्फ थ्योरेटिकली ही नहीं है बल्कि वो साइकोलॉजिकली भी है। एक मनुष्य के मनोविज्ञान का भी एजुकेशन में एक अलग योगदान होता है। ये एक अलग सी थ्योरी मार्केट में रहती है। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान है, ये काफी लोग मानते हैं, बट जो ये मानते हैं कि नहीं है वो सैद्धांतिक पक्ष पर ज्यादा जोर देते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। यानी मॉडर्न जो साइकोलॉजी है उसका जो संबंध है वो व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है, यानी scientific research of the behave nature. उसका क्या, किसकी डेफिनेशन ये रही है? आंसर होगा मन। मन के अनुसार यह कहा गया कि आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध जो है वो व्यवहार के वैज्ञानिक खोज से है। क्वेश्चन नंबर चौदह, मनोविज्ञान के अंग्रेजी पर्याय साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई या कैसे हुई? तो ये कहता है कि मनोविज्ञान को जब हम अंग्रेजी में साइकोलॉजी बोलते हैं तो उस वर्ड की शुरुआत के बारे में पूछता है किस शब्द से हुई। ये हमने पहले डिस्कस किया है कि किस शब्द से हुई। वो शब्द जो है वो किस भाषा का है? ग्रीक, यूनानी भाषा का शब्द है और वहीं से साइकोलॉजी की शुरुआत हुई है। उसके बाद है पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, शिक्षा मनोविज्ञान की विषय सामग्री संबंधित है। शिक्षा मनोविज्ञान की विषय सामग्री संबंधित है किससे? सीखने से, क्योंकि एजुकेशनल जो साइकोलॉजी है वो सीखने से तैयार होती है। जैसे जैसे आप उसके हिसाब से सीखते जाते हो आप उसमें पारंगत होते जाते हो। क्वेश्चन नंबर सोलह, मनोविज्ञान को विशुद्ध विज्ञान माना जाता है। यानी ये कहा जाता है कि जो साइकोलॉजी है वो शुद्ध ज्ञान नहीं है बल्कि विशुद्ध है, कंप्लीट नहीं है, परिपक्व नहीं है, बल्कि अधूरा है या फिर गलतियों का पुतले के रूप में भी उसको आप काउंट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि मनोविज्ञान जो है वो शुद्ध ज्ञान तो नहीं हो सकता, उसको आप साइंटिफिक कसौटी पे नहीं कर सकते। कहीं पे वो ठीक हो सकता है तो कहीं पे वो गलत हो सकता है। आपके एंगल में कोई चीज ठीक हो सकती है, हमारे एंगल में वो चीज हो सकता है कि ना ठीक हो या गलत हो। उसके बाद जेम्स ड्रेवर का कहना था कि जो मनोविज्ञान है वो विशुद्ध विज्ञान है, वो शुद्ध विज्ञान नहीं है, साइंटिफिक साइंस नहीं है, बल्कि साइंटिफिक साइंस के रूप में हम उसको काउंट नहीं करते हैं, बल्कि वो अशुद्ध है, विशुद्ध है। सत्रहवां क्वेश्चन, मनोविज्ञान मन का वैज्ञानिक अध्ययन है, यह कथन किसका है? यानी किस इंसान ने कहा कि जो साइकोलॉजी है वो एक माइंड का साइंटिफिक स्टडी या रिसर्च है? तो दोस्तों ऐसा कहने वाले वैलेंटाइन थे। वैलेंटाइन का कहना था कि जो मनोविज्ञान है वो मन का वैज्ञानिक अध्ययन है।
मनोविज्ञान है, मनोविज्ञान क्या है? मनोविज्ञान दोस्तों एक विधायक विज्ञान है। मनोविज्ञान को विधायक विज्ञान भी हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, मनोविज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। मनोविज्ञान के अंतर्गत मानव, जीव जंतुओं तथा संसार के अन्य सभी जीव या प्राणियों का अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों इसका कहना यह है कि जो साइकोलॉजी है उसके अंदर मनुष्य का भी, जीव जंतुओं का भी और संसार के अन्य सभी जो प्राणी हैं उन सब का अध्ययन साइकोलॉजी के क्षेत्र के अंदर आता है, शामिल है। क्वेश्चन नंबर 20, व्यवहारवाद का जन्मदाता किसे माना जाता है? व्यवहारवाद का फाउंडर या जन्मदाता दोस्तों वाटसन को माना जाता है, या वाटसन को व्यवहारवाद का जन्मदाता, जनक, फाउंडर, पिता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 21, शिक्षा में मनोवैज्ञानिक आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? यानी एजुकेशन में साइकोलॉजिकल मूवमेंट की शुरुआत किस व्यक्ति ने की? रूसो ने। रूसा पहला व्यक्ति रूसो था, महान वैज्ञानिक रूसो, महान साइकोलॉजिस्ट रूसो, महान फिलोसफर रूसो, जिसने रूसो ने ही सबसे पहले एजुकेशन के अंदर साइकोलॉजिकल मूवमेंट की शुरुआत की थी। क्वेश्चन नंबर 22, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है, ये किसने कहा? यानी यह कथन किसका है कि शिक्षा मनोवैज्ञानिक अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है? ये कहने वाला स्किनर था, जो एक महान साइकोलॉजिस्ट रहा है। क्वेश्चन नंबर 23, कोलसनिक शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ किसे मानते हैं? कोलसनिक शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ किससे मानते हैं? प्लेटो से। प्लेटो से इसको शुरुआत कर, यानी प्लेटो जो है वो कोलसनिक शिक्षा मनोविज्ञान के फाउंडर या शुरुआत करने वाले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 24, मूल प्रवृत्तियां संपूर्ण मानव व्यवहार की चालक हैं। यानी जो मूल प्रवृत्तियां हैं वो कंप्लीट मानव व्यवहार की चालक हैं, ड्राइवर के रूप में हैं। ये किसका कहना था? ये दोस्तों मैकडूगल का कहना था। मैकडूगल कहता था कि मूल प्रवृत्तियां संपूर्ण मानव व्यवहार के चालक के रूप में काम करती हैं। क्वेश्चन नंबर 25, शिक्षा मनोविज्ञान ने स्पष्ट व निश्चित स्वरूप कब धारण किया? यानी किस समय से जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है उसने क्लियर एंड कंप्लीट अपना स्वरूप धारण कर लिया था। अमेरिकी महान वैज्ञानिक जो मनोवैज्ञानिक भी था, Thorndike, Judd, Stanley Hall, Terman आदि के प्रयासों से शिक्षा मनोविज्ञान ने 1920, 1920 ईस्वी में मेन स्पष्ट के अंदर स्पष्ट व निश्चित स्वरूप धारण कर लिया था। यानी 1920 में बड़े-बड़े जो साइकोलॉजिस्ट थे, चाहे थॉर्नडाइक हो या जूड हो, स्टैनले हॉल हो या टर्मन हो, ऐसे लोगों के महान योगदान और अपने संघर्ष और संकट के समय इन लोगों के जो रिसर्च रही है उसके अलग-अलग अनुभव रहे हैं, मानव के ऊपर अलग-अलग जीवों पर इनके एक्सपेरिमेंट और इनकी थ्योरीज को जब प्रैक्टिकल की कसौटी पर कसा गया तो 1920 के आसपास महसूस किया गया कि जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है वो स्पष्ट है, क्लियर है, वो एक साधारण और एक शाश्वत रूप में हमारे सामने है।
क्वेश्चन नंबर 26, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान है। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में दोस्तों योगदान है, बाल केंद्रित है, ये चाइल्ड सेंट्रल है, मूल्यांकन एवेल्युएशन हो सकता है और पाठ्यक्रम है, इसका एक सिलेबस भी है। यानी मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में बड़ा योगदान है। क्यों? क्योंकि इसके पास पाठ्यक्रम है, सिलेबस साइकोलॉजी का आज के समय है, मूल्यांकन इसका इवेल्युएशन हो सकता है और बाल केंद्रित और ये चाइल्ड या फिर स्टूडेंट सेंटर्ड है। क्वेश्चन नंबर 27, शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में अध्ययन किया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में उसकी मूल प्रवृत्तियों, अनुशासन और अधिगम, इन तीनों चीजों का अध्ययन बड़े जोर शोर से किया जाता है। उसके बाद है शिक्षण का मुख्य केंद्र होता है। शिक्षण का मुख्य केंद्र दोस्तों बालक होता है, क्योंकि जो टीचिंग है उसका जो सेंट्रल, चीफ सेंट्रल पॉइंट है वो बालक होगा, स्टूडेंट होगा, क्योंकि स्टूडेंट के चारों तरफ ही हम एक अलग सा नेट बना करके उसको एजुकेट करने की कोशिश करते हैं। वो किस तरीके से सीखेगा, कहाँ से वो गलतियां करने से बचेगा, कितना उसको सीखना चाहिए, कैसे कैसे स्टेज पर उसको कितनी अपनी स्पीड को सीखने के, पढ़ने की चीज़ों को बढ़ाना चाहिए, ये सारी चीज़ें शिक्षण के मुख्य केंद्र के रूप में बालक पर लागू होती हैं। क्वेश्चन नंबर 29, मनोविज्ञान शिक्षक को अनेक धारणाएं और सिद्धांतांत प्रदान करके उसकी उन्नति में योगदान देता है। यानी मनोविज्ञान जो है वो एक टीचर को अनेक धारणाएं और अनेक सिद्धांतों के देकर के उसकी उन्नति में योगदान देता है। ये कहने वाले थे कप्पू स्वामी। कप्पू स्वामी का कहना था कि जो साइकोलॉजी है वो एक टीचर को अलग-अलग धारणाओं और सिद्धांतों के आधार पर उसको प्रोग्रेस करती, उन्नति करती, विकास करती है। क्वेश्चन नंबर 30, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति है। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति है एक वैज्ञानिक प्रकृति है, क्योंकि साइको एजुकेशन जो है वो साइकोलॉजी के आधार पर एक साइंटिफिक तौर पे मानी जाती है, उसको जाना जाता है। 31 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षा में बालक का संबंध किससे होता है? शिक्षा में बालक का संबंध शिक्षक, विषय वस्तु और समाज से होता है, क्योंकि एजुकेशन में जो बालक है, जो स्टूडेंट है, जो विद्यार्थी है, वो शिक्षक के साथ भी संबंध रखता है, वस्तु के साथ भी संबंध रखता है और सोसाइटी के बारे में भी वहां से सीखता है। क्वेश्चन नंबर 32, शिक्षक मनोविज्ञान का उपयोग किसके लिए करता है? जो टीचर है वो साइकोलॉजी का प्रयोग किसके लिए करता है? स्वयं के लिए, बालक के लिए और अनुशासन के लिए। यानी साइकोलॉजी का टीचर जो प्रयोग करता है वो खुद के लिए भी करता है, बच्चे के विकास के लिए उसको सिखाने से लेकर के उसको अनुशासन में रखने तक भी करता है, और डिसिप्लिन के अंदर भी साइकोलॉजी का एक बड़ा योगदान है, क्योंकि जो इंसान साइकोलॉजिकली स्वस्थ नहीं होगा, न वो खुद का ध्यान रखता है, न वो बच्चों का, स्टूडेंट्स का, परिवार का ध्यान रख सकता है, और ना ही वो अनुशासन के पैरामीटर पर खरा उतर सकता है।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस, मूल्यांकन यानी इवेल्युएशन जो है वो किसके लिए आवश्यक है? दोस्तों मूल्यांकन जो है वो छात्र और शिक्षक दोनों के लिए जरूरी है, क्योंकि जब तक छात्र के अंदर मूल्यांकन नहीं होगा उसे पता ही नहीं होगा वो किस दिशा में जा रहा है, और जब तक टीचर अपना मूल्यांकन नहीं करेगा वो ये साबित नहीं कर पाएगा, इस बात के लिए वो अपने आप को क्लैरिफाई ही नहीं कर पाएगा कि उसकी वजह से बच्चों को क्या फ़ायदा हो पा रहा है और कितना फ़ायदा उससे बच्चों को होना चाहिए या कहीं कोई नुकसान की गति तो नहीं बढ़ाई जा रही है। उसके बाद है चौंतीस, थर्टी फोर दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए ताकि इससे वह अपने शिक्षण को प्रभावी बना सकता है। क्योंकि दोस्तों एक टीचर के लिए यह कहा जाता है कि कोई भी टीचर कितना जानता है डज नॉट मैटर, किसी टीचर से बच्चे कितना सीख पाते हैं इट्स मैटर। यानी कहने का मतलब है आप कितना भी जानते हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, बच्चे आपसे कितना समझ पाते हैं इस चीज से फर्क पड़ता है। यानी किताबें भी हमारे सामने मार्केट में होती हैं, जब बच्चे स्टूडेंट किताब पे भरोसा ना करके टीचर पे अगर ज़्यादा भरोसा करते हैं तो इसका मतलब टीचर के लिए भी ये जिम्मेदारी बन जाती है कि आप जो भी बताएं सही बताएं, जितना आप जानते हैं उतना ही बच्चों को बताएं, यानी कहीं भी भ्रम की स्थिति पैदा ना होने दें। तो शिक्षक, शिक्षा जो मनोविज्ञान है, एजुकेशनल जो साइकोलॉजी है, उसका अध्ययन अध्यापक को करना चाहिए ताकि वह अपने शिक्षण, अपनी टीचिंग को ज़्यादा इफेक्टिव बना सके, मज़ेदार बना सके, ज्ञानवर्धक बना सके, इंटरेस्टेड बना सके और एक ऐसे जिसमें बच्चे बंधे रहें, एक उसमें उबाऊपन या बोर की भावना ना हो और बच्चों का रिजल्ट और उनकी जो दिनचर्या है स्टडी की वो सुधरती जाए। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, शिक्षा मनोविज्ञान आवश्यक है। शिक्षा मनोविज्ञान आवश्यक क्यों है? क्योंकि किस किस के लिए आवश्यक है? शिक्षक के लिए भी, छात्र के लिए भी और अभिभावक के लिए भी। शिक्षक के लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि उसको अपने शिक्षण को प्रभावी बनाना है। छात्र के लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि उसको अपनी जो स्टडी है, अपना जो मेहनत है, अपना जो स्टैंडर्ड है एजुकेशन का, उसको इंप्रूव करना है और अपने आप को एक इंटेलिजेंट छात्र के रूप में एस्टेब्लिश करना है। फॉलोवर अभिभावक के लिए या गार्जियन के लिए या पेरेंट्स के लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि पेरेंट्स के पास ही बच्चा जब दिन के चौबीस घंटों में से, दिन रात के चौबीस घंटों में से छह से सात घंटे ही बच्चा टीचर के पास रहता है, लेकिन सत्रह से अठारह घंटे वह बच्चा अपने पेरेंट्स के पास रहता है। तो पेरेंट्स को भी एजुकेशनल साइकोलॉजी के अंदर ध्यान रखना चाहिए, उसको भी पता होना चाहिए कि उसका बेटा, उसका बच्चा, उसका बच्चा, उसकी पुत्री किस स्पीड में चल रहे हैं, क्या उनकी दिनचर्या है, क्या उनका बिहेव है, क्या उनका नेचर है, कैसी उनकी स्टडी है, कि वही कंफ्यूजन में तो नहीं है, कहीं वो डर और भय में तो नहीं जी रहे हैं, वो साइकोलॉजिकली सही चल रहे हैं कि नहीं, ये ध्यान रखना पेरेंट्स का भी काम है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, अध्यापक वही सफल है जो बालकों की रुचि को जानता है। यानी वही टीचर सक्सेस है जो बच्चों के इंटरेस्ट को जानता है। ये जरूरी है दोस्तों, कई बार हम टीचर्स भी और पेरेंट्स भी बच्चों के ऊपर अनावश्यक दबाव बना के बैठ जाते हैं। कई पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो अपनी ज़िंदगी में गोल नहीं पा पाते। अगर पेरेंट्स को डॉक्टर बनना था, नहीं बन पाए, तो वो उस खींच को अपने बच्चों पर निकालते हैं। बच्चे के जन्म से ही वो ये सपना पाल बैठते हैं कि मेरा बेटा डॉक्टर बनेगा, लेकिन वो कभी ये सोचने की, महसूस करने की कोशिश ही नहीं करते कि उसके बेटे का जो रुचि है, जो इंटरेस्ट है, वो डॉक्टर में नहीं है, वो साइंटिस्ट में है। वो डॉक्टर में नहीं है, वो इंजीनियर में है। वो डॉक्टर में नहीं है, वो क्रिकेटर में है। यानी कहने का मतलब है चाहे टीचर हो और चाहे पेरेंट्स हो, सक्सेस वही होता है जो अपने बच्चों की, अपने स्टूडेंट्स की, अपने फॉलोअर्स के इंटरेस्ट को पहचानने की कोशिश करता है और उसको ठीक करने में, उसको फॉलो करने में उसकी मदद करता है। उसी समय हम उसको सफल मान सकते हैं। उसके बाद है कक्षा से पलायन करने वाले बालकों के प्रति आपका व्यवहार क्या होगा। यानी आप एक भरी पूरी क्लास ले रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप आते हैं बच्चे उठना शुरू कर देते हैं। जिस दिन आप नहीं आते बच्चे जश्न मनाना शुरू कर देते हैं। जैसे ही आप लोगों ने थोड़ा सा डांटना शुरू किया बच्चे निकलने की कोशिश करने लग जाते हैं। यानी कक्षा से बच्चों का जो पलायन है उसके प्रति आपका क्या व्यवहार होगा। निंदात्मक, निदानात्मक दोस्तों, निदानात्मक का मतलब होता है अगर कक्षा से बच्चे पलायन करते हैं तो आपको वो तरीके खोजने पड़ेंगे जिससे आप उनको रोक सको। आपको वो कारण, वो रीजन पता करने पड़ेंगे जिनकी वजह से वो जाते हैं, वो पलायन करते हैं। आपको अपने अंदर भी सुधार करना पड़ेगा। जो भी कमी है, अगर टीचर की वजह से बच्चे क्लास से पलायन कर रहे हैं तो कमी हमारे अंदर है, हमें देखना पड़ेगा कि कहाँ फॉल्ट है। क्या बच्चों को हम ध्यान नहीं दे पाते हैं, क्या बच्चों की टीचिंग के लिए, बच्चों के लिए जो टीचिंग कर रहे हैं उसको हम इंटरेस्ट नहीं दे पा रहे हैं, या फिर वो क्लैरी हम क्लैरिफिकेशन हमारे अंदर नहीं है जो बच्चा हमें एक्सपेक्ट करता है। यानी अपनी टीचिंग को हमने इतना इंटरेस्टिंग और रुचि वाला बनाना पड़ेगा कि बच्चा अगर ना आ पाए तो उसे ये दुख हो कि आज सर की क्लास में या मैम की क्लास में मैं नहीं आ पाया। यानी वो आने के बाद जाने की तो सोचे ही ना, बल्कि अगर नहीं आ पाया है तो उसे इस बात का पछतावा हो कि मेरी ये क्लास बच गई। यानी इतना इंटरेस्टेड आप अपनी क्लास को बनाने की कोशिश करिए, टीचिंग मेथड के हिसाब से भी और क्लास के इन्वायरमेंट के हिसाब से भी। क्वेश्चन नंबर 38, शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभव का वर्णन एवं व्याख्या करती है। यह कहता है कि जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है वो व्यक्ति के बर्थ से लेकर के उसके ओल्ड एज यानी बुढ़ापे तक सीखने के अनुभव का वर्णन करती है। उसने क्या-क्या सीखा, क्या-क्या एक्सपीरियंस रहे, इस सब को बताती है और उसको एक्सप्लेन भी करती है। यह कथन कौन किसका था? यह कथन दोस्तों क्रो व क्रो का था। क्रो व क्रो दुनिया के एक महान साइकोलॉजिस्ट रहे हैं। उनका यह कहना था कि जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है वो मनुष्य के जन्म से लेकर के उसके बुढ़ापे तक उसने क्या सीखा, उनके अनुभव एक्सपीरियंस को वर्णन भी करती है, एक्सप्लेन भी करती है और उसके बारे में बताती भी है। क्वेश्चन नंबर 39, शिक्षा मनोविज्ञान एक शिक्षक के लिए मूल्यवान है, उसका सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? जो, जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है या जो एजुकेशनल साइकोलॉजिकल साइंस जो है वो एक टीचर के लिए मूल्यवान है, उसका सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? उसका सबसे महत्वपूर्ण कारण है दोस्तों, उसे विद्यार्थी के बारे में ज्ञान मिलता है। यानी जो, जो एजुकेशनल साइकोलॉजी साइंस है उसकी वजह से जो टीचर है वो बच्चों के या विद्यार्थियों के बारे में पूरा ज्ञान प्राप्त कर सकता है। अगर आप इस कला में माहिर हैं तो आप अपने बच्चों को अंडरस्टैंड करने में कभी गलती महसूस नहीं करेंगे। अपने स्टूडेंट्स, फॉलोअर्स या विद्यार्थियों को अच्छी तरीके से आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं और उनके भविष्य को संवार सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 40, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह कथन किसका है? यानी जो साइकोलॉजी है वो शिक्षा का एक बेसिक साइंस है, एक स्ट्रक्चरल साइंस है। यह कथन किसका है? यह कथन स्किनर का है। स्किनर ये कहता था कि जो मनोविज्ञान है वो शिक्षा का एक आधारभूत साइंस है, यानी साइकोलॉजी जो है वो एजुकेशन का एक बेसिक साइंस है, एक स्ट्रक्चरल साइंस है। उसी के साथ दोस्तों आज की वीडियो में ये 40 क्वेश्चन थे। कल की वीडियो में फिर मैं ऐसी क्वेश्चन लेके आऊंगा। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, इसलिए प्लीज नोट डाउन कर लें, दो दो तीन तीन बार देख करके इसकी प्रैक्टिस करें, ताकि हम किसी चीज को बार बार रिवाइज करते हैं तभी हम उसको याद कर पाते हैं। दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है, वीडियो को लाइक और कमेंट करना है। कई बार हमें लगता है, काफ़ी दोस्त बोलते हैं कि सर मुझे भूल जाता हूँ, मुझे भूलने की बीमारी है। दोस्तों भूलने की कोई बीमारी नहीं होती है। जिंदगी के अच्छे और बुरे एहसास जो होते हैं उन्हें हम जिंदगी भर याद रखते हैं, तो फिर हमें अगर भूलने की बीमारी होती तो वो हमें याद कैसे रहता। तो भूलने की कोई बीमारी नहीं होती है, हम भूलते उसी चीज़ को हैं जिसे हम इंटरेस्ट से नहीं लेते, जिसे हम याद नहीं रखना चाहते। इसलिए आप रिवाइज करते रहिए, याद करते रहिए। जो भी डाउट हो आप मुझे बताएं, कमेंट में शुरू इतना ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, और ताकि हम लोगों का हौसला बढ़ता रहे। रातों को जाग करके जो मेहनत हम आप लोगों के लिए और अपने स्टूडेंट्स और फॉलोअर्स के लिए करते हैं, और सक्सेस तभी होगी जब आप इन क्लासेस को देखेंगे, नोट्स बनाएंगे और हमें बताएंगे कि आपको एक वीडियो कैसी लगी। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, एक नई क्लास के साथ कल फिर मिलते हैं। आप मेहनत करते रहिए और गुड बाय।